लो गाईज तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि Windows 11 इंस्टॉल करने के टाइम कि यह जो यहाँ पर Network Connection करने के लिए बोलता है यहाँ पर आपको अपने Laptop को या अपने PC को जिसमें भी आप Windows 11 इंस्टॉल कर रहे हो लेकिन अगर आप चाहते हो बिना Internet Connect किये इस वाले step को skip कर जाओ तो गाईज मैं आपको बहुत ही easy trick बताने वाला हूँ जिससे आपका यह step skip हो जाएगा तो गाईज आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दो ताकि आपको इस तरह की वीडियो हमेसा मिल पाए तो गाईज इस वाले step को skip करने के लिए सिंप्ली आपको अपने कीबोड पे shift प्लस f10 का key प्रेस करना होगा जिससे आपके screen पे ये एक box खुल जाएगा जहाँ पे आपको ये सारा command टाइप करना होगा तो टाइप करने हम task kill ये सारा same to same type करने के बाद interface करना है तो गाईज interface करने के जश्ट बाद आप देखोंगे कि native connection वाला जो step था वो directly skip हो जाएगा उसके बाद आप windows 11 installation का जो भी आगे का process है वो बिना internet connection किये कर पाऊगे लेकिन guys मैं आपको सब्सक्राइब करूगा अगर आपके पास internet connection available है तो guys आप बिना skip किये internet connect करके ही आगे का process करना थोड़ा सा internet और time जाता लगेगा internet connection करने के बाद अगर आप करोगे तो आपका जो system में जो windows install होगा, windows 11 install होगा वो पूरी तरह से update होकर install होगा और आपको सारा कुछ macrosoft का account वगरा सब कुछ create starting में ही करना पड़ेगा लेकिन अगर आप internet connection script कर देते हो तो कुछी step में आपका windows 11 ready हो जाएगा, तो guys आज की इस वीडियो में बस इतना ही मिलेंगे next वीडियो में तब तक के लिए वीडियो को like और अगर मन करें तो channel को subscribe भी कर देना